हाय फ्रेंड्स, मैं हूं aartibhatia और आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो बहुत ही अ, एक हिसाब से आपको न्यू भी लग सकता है और ये भी है कि आपके लिए सिंगल्स के लिए भी है, डाइवोर्सीज के लिए, सेपरेशन जिनकी हो चुकी है उनके लिए भी है, या जो सेपरेशन की तरफ जा रहे हैं या डाइवोर्स से रिलेटेड अगर उनके कोई इश्यूज हैं, या वो ऑलरेडी सिंगल हैं, या वो मन से बहुत ज़्यादा डिटैच्ड फील कर रहे हैं अपने रिलेशनशिप्स में, तो उनके लिए है, या जो जानना चाहते हैं कि आपका soulmate, twin flame या आपका FUTURE PARTNER KON HAI और उसके बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं, तो ये reading pick a card reading है फ्रेंड्स और ये timeless reading है। आप किसी भी समय ये कर सकते हैं और आपको पता चल सकता है कि कौन आपके twin flame है या कौन है जो आपके soulmate है और किस तरह का रिलेशनशिप आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने आने वाले पार्टनर में, या ऑलरेडी कहीं वो आपको मिल तो नहीं गए, या कहीं ऐसे तो नहीं लग रहा कि यही है वो जो मेरा soulmate है, यही है वो जो मेरा twin flame है। और डिफरेंस जो है वो twin flame और soulmate का मुझे पूरा विश्वास है कि आपको पता ही होगा, क्योंकि twin flame में एक रनर है, एक चेजर है और जनरली मैंने देखा है कि लेडीज ही चेजर होती हैं, क्योंकि रनर जो है वो अपनी फीलिंग से इतना ओवरवेल्म फील करते हैं कि वो अपनी फीलिंग्स जो दूसरे पार्टनर के लिए होती हैं वो इस तरह की फीलिंग्स है कि बहुत ज़्यादा जल्दी उनको ऐसे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, या शायद उनका कंट्रोल जो है वो अपने से हटता जा रहा है और दूसरे दूसरे पार्टनर को वो बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी से लव कर रहे हैं। तो they can't differentiate into the different compartments of their life and they feel unbalanced because they feel that as if all the control is going out of their hand. So जो हीलिंग है लाइफ में या जो हीलिंग है पास्ट एक्सपीरियंसेस में या प्रॉब्लम्स हैं जो वो जो है twin flame में थोड़ी सी ज़्यादा कंपैरेटिवली फील की जाती हैं। Soulmate का रिलेशनशिप बहुत पीसफुल है, कंपैरेटिवली बहुत पीसफुल रिलेशनशिप है और एक बार आइडेंटिफिकेशन के बाद जो सोल ऑलरेडी जानती ही है, तो अगर एक बार आइडेंटिफिकेशन हो जाती है इस तरह के रिलेशनशिप में तो उधर तो ज़रूरत से ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं, ऑलरेडी कम प्रॉब्लम्स आती हैं और ये जो कम प्रॉब्लम्स है ये आप फील करेंगे। और मैं आपको ये बता दूं कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको ऐसा फील हो कि बहुत ज़्यादा जो है आप उन्हें जानते ही हैं, आपने twin flame से मिले ही हैं, अपने soulmate से मिले ही हैं, तो ये इस तरह की रीडिंग है। और साथ ही में मैं आपको बता दूं कि एज यूजुअल जैसे मैं हमेशा से कहती आई हूं कि जो तीन पाइल्स हैं उनमें से आप आइडेंटिफाई कीजिए कि आपको कौन सा ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। देखिए ये ब्राउन स्टोन है और ये है रोज़ क्वार्ट्ज का स्टोन है और ये रोज़ क्वार्ट्ज है तो पिंक कलर का है।
या और ये green light sea green colour का स्टोन है। तो आप ये अगर क्रिस्टल्स में देखें तो ये क्रिस्टल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट अपनी एनर्जी जो है वो प्रेजेंट कर रहे हैं। तो आप बहुत आराम से कामली आईज क्लोज करके आप एक बार डीप ब्रेथ लीजिए, अपने गाइडिंग एंजल्स को गाइडेंस के लिए एक बार आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं। उस रिक्वेस्ट में पता चलेगा कि आपको क्या गाइडेंस मिल रही है और कौन सा स्टोन जो है वो आपको, कौन सा पाइल जो है वो अट्रैक्ट कर रहा है। इसके साथ ही अगर आपको कभी एक से ज़्यादा पाइल्स भी अट्रैक्ट करते हैं तो आप दोनों ही सुन सकते हैं, कोई ना कोई आपको डिफरेंस जो है वो समझ में आएगा। और ये भी मैं ज़रूर कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है फ्रेंड्स, तो ये आपके साथ रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती है, इसलिए आप बहुत ज़्यादा परेशान मत होइएगा। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। पर्सनल रीडिंग के लिए मैं कुछ चार्ज करती हूँ, वो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरा नंबर अवेलेबल है, आप ले सकते हैं। और उसके साथ साथ व्हाट्सएप पे मुझे आप कुछ भी कर सकते हैं कनेक्ट अगर आप करना चाहें तो। और इसके साथ साथ मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि मेरी एल्केमी करके एक एकेडमी है जो आईएसओ अप्रूव्ड एकेडमी है और उसमें ऑनलाइन कोर्सेज हैं बहुत तरह के, जिसमें टैरो से लेकर न्यूमरोलॉजी से लेकर लोशो ग्रिड से लेकर मनी मैग्नेटिज्म का, रिलेशनशिप का और साइकिक जो एबिलिटीज़ हैं उन्हें बढ़ाने का जो आ, बहुत ही अच्छे कोर्सेज हैं, आप कर सकते हैं, उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं आप मेरे साथ। तो अब आप एक बार लंबी सांस लीजिए और डिसाइड कीजिए कि आपको कौन सा पाइल देखना है अपने लिए। ये पाइल नंबर वन है, pile number two and pile number three. चलिए शुरू करते हैं पाइल नंबर वन से। हम पाइल नंबर टू को और पाइल नंबर थ्री को साइड पर कर देते हैं। बात कर रहे हैं हम पाइल नंबर वन की। इसमें जो एनर्जीज आ रही हैं वो देखते हैं कि आपका twin flame और आपके सोलमेट्स कैसे हैं। क्या आपके ट्विन फ्लेम्स जो है वो अपनी ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो अपनी जर्नी को स्लोली कर रहे हैं। तो बहुत जल्दी अगर आप आंसर्स चाहते हैं अपने लवर से, अपने पार्टनर से, तो आपको वो नहीं मिल रहे हैं और नहीं मिलेंगे, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम भी लग सकती है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड है अपने एक्सपीरियंसेस से, बहुत ज़्यादा लाइफ से एग्जॉस्टेड है। और ये भी हो सकता है कि उन्हें फील कर रहा हो कि उनकी बहुत ज़्यादा कंपैरिजन होता है घर में या बाहर या काम में, उनका इतना ज़्यादा कंपैरिजन होता है जिसकी वजह से वो काफ़ी परेशान है और वो एक हिसाब से अपने आप में कुछ चेंजेस करने के पोजीशन में है। तो कोई ऐसा रिलेशन जो आपको आपके सामने ही ट्रांसफॉर्म होता दिखे, या आपको ऐसे लग रहा है कि उसकी लाइफ में आपने एक समय पर बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन की थी लेकिन अब वो अपनी लाइफ से बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड है, तो आपको मैं बता दूं कि ये आपके लिए एक इंडिकेशन है कि वो आपके twin flame है, आपके soulmate हैं। और साथ ही साथ मैरिज का बहुत अच्छा एंजल डैनियल का कार्ड आया है जो ये कहता है कि आप मैरिज तक उनसे कर सकते हैं, तो ज़रूरी कि आपके soulmate हैं। और एक वार्निंग भी है कि आपको प्रोसीडिंग्स जो है वो बहुत फास्ट नहीं करनी है, आपको सिचुएशन को हील करना है, कंपैशन से काम लेना है। तो कोई ऐसा जो अभी अपने काम में शायद सेट नहीं है प्रॉपरली, आप अपने काम में वो अपने आप को बहुत ज़्यादा अभी उतना ज़्यादा अपने आप को ऑर्गेनाइज फील नहीं कर रहे हैं, इतना ज़्यादा बैलेंस फील नहीं कर रहे हैं, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ हो सकता है कि उनको कम मिल रही हो, उनको कोई इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने हैं, तो इस तरह की यंग एनर्जी आ रही है। तो कोई यंग है जो आपको उनका जो पर्पस है वो सीखने के लिए आए हैं और आप अपने ट्रुथ के साथ जो है कनेक्टेड हैं। बहुत ही अच्छा एंजल मैसेज है कि you are connected with your truth. तो आपको पता है सारी बात, आपको पता है अंदर आपकी सोल जानती है कि यही है वो जो मेरा है, लेकिन उसकी ग्रोथ में हेल्प करने की जिम्मेवारी आपने ली है। शायद जब आपने यहाँ पर इस अर्थ पर जन्म लिया था तो उस समय आपने अपने सोल कॉन्ट्रैक्ट में ये कहा हो कि जब भी आपको प्रॉब्लम पड़ेगी तो मैं आपकी लाइफ में जो है वो अपने आप से अपने लिए जगह बनाऊंगी। तो आपका soulmate जो है वो शायद आपकी एनर्जी जो है वो बहुत ही कंपैशनेट एनर्जी है, पर वो अभी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है अपने काम को लेकर, अपने कैरियर को लेकर। तो जो उनकी कंफ्यूजन है वो धीरे धीरे दूर हो जाएगी। वो मटीरियलिस्टिकली अपने आप को बहुत ज़्यादा आगे लेके जाना चाहते हैं, हार्ड वर्क भी बहुत ज़्यादा करते हैं, वो कम्युनिकेट करना चाहते हैं। अगर वो कुछ लिख रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं, कुछ ब्लॉग्स लिख रहे हैं, तो हमें उनको थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट करना पड़ेगा कंपैरेटिवली, जितना हम सोच रहे हैं उससे कुछ ज़्यादा ही करना पड़ सकता है। तो आपको इस समय इस तरह की एनर्जी दिखानी है कि आपने उनके विजडम को एक्सेप्ट करना है, जो उनकी पास्ट विजडम है उसे एक्सेप्ट कीजिए। वो बहुत ही नज़दीक है आपके और आपसे कुछ एनर्जी चाहते हैं, आपके हॉरिजन्स जो हैं उनसे ज़्यादा स्ट्रांग है। वो एक ऐसी लॉन्ग जर्नी मतलब पे जाना चाहते हैं आपके साथ, और साथ ही साथ आपकी जो विशेज़ हैं वो पूरी की पूरी फुलफिल होने वाली हैं। आपका उनके साथ साथ बहुत ही अच्छा बनने वाला है और आपको ऐसे समझ में आएगा कि आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स आ रही हैं। देखिए, आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स का मतलब है कि उनकी लाइफ भी बहुत ज़्यादा स्मूथ हो रही है। तो आपके जो twin flame है वो आपको बिल्कुल मिलने वाले हैं, एक न्यू लाइफ की बिगनिंग आ रही है टू टू थ्री मंथ्स में। अगर वो ऑलरेडी आपके आसपास नहीं है, मैंने आइडेंटिफिकेशन के लिए भी आपको बहुत सारी चीज़ें बताई कि आपका twin flame या soulmate जो है वो बहुत ही नज़दीक है आपके। अगर आपके नज़दीक अभी आपको नहीं लग रहे हैं तो आप ये सोच लीजिए कि बिल्कुल टू थ्री मंथ्स में ही आपको एक न्यू बिगनिंग लग रही है लाइफ की, और जिसमें आपने सिर्फ सरेंडर करना है। जो जर्नी है ये बहुत ही हारमोनियस जर्नी चलेगी, क्योंकि आपको पता है कि उन्हें इस समय क्या चाहिए। आप अपनी पावर को भी उनके साथ शेयर कर सकते हैं और इस पावर को शेयर करते ही उन्हें बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और वो आप पर जो मेंटली और इमोशनली जो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो रहे हैं वो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि आपको उनके साथ एक कनेक्ट है जो बहुत ही अच्छा फी, फील होगा। और ये यही बात कि आप लोग आपस में कनेक्टेड हैं और बहुत ज़्यादा वो आपकी बात को वैल्यू देते हैं, ये आपको बहुत फ्रीडम देगी ये बात, क्योंकि वो आपकी बात को बहुत ज़्यादा मानते हैं, आपकी बात को बहुत ज़्यादा रियलाइज़ करते हैं, आपकी बात पर उनको बहुत ज़्यादा फेथ है। तो वो जो भी बात करते हैं वो कहीं ना कहीं आपको बीच में उसमें इन्वॉल्व करने की उनको उनकी कोशिश होती है कि आपको भी इन्वॉल्व किया जाए। और ये अनलिमिटेड एनर्जी है, बहुत ही अच्छी एनर्जी है, रेफल की अनलिमिटेड एनर्जी है। यहाँ तक कि खाने में भी उनको ऐसा लगता है कि आपकी चॉइसेस बहुत अच्छी हैं और जो भी आप, आपका जो एटीट्यूड है टुवर्ड्स लाइफ, लोगों की तरफ जो हीलिंग एटीट्यूड है वो उन्हें बहुत पसंद है आपके बारे में कि आप एनिमल्स को हील करना चाहते हैं या आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं दूसरे लोगों के लिए, आपके अंदर बहुत कंपैशन है, काइंडनेस है, ये सब क्वालिटीज़ जो हैं वो आपकी जो है उनको बहुत ज़्यादा पसंद है। और वो ये मानते हैं कि अगर उनसे कोई गलती हो गई है तो वो चाहते हैं कि आप उन्हें भी कहीं ना कहीं माफ़ कीजिए, या जो भी पास्ट में जो भी डिटेल्स हो गई हैं और उनको ऐसे लगता है कि आप ही हैं जो उनके हर आंसर, उनके हर प्रेयर का आंसर है। मनी से रिलेटेड भी जो वो है आपसे बहुत एडवाइस लेना चाहते हैं और हो सकता है कि फॉरेन से रिलेटेड भी उनको कोई काम हो जिसमें वो बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प ले, मतलब आपके बिना वो अपने आप को एक्चुअली में बहुत ज़्यादा अधूरा और बहुत ज़्यादा इनकम्प्लीट महसूस कर रहे हैं। और ये शायद एनर्जी आपकी भी हो सकती है हमारे व्यूअर्स की जो भी देख रहे हैं। जेंडर को आप बिल्कुल भी ऐसे मायने ना कीजिए, अगर आप मेल हैं तो आपका पार्टनर फीमेल हो गया, अगर आप फीमेल हैं तो आपका पार्टनर मेल हो गया। तो इस तरह से अगर आप ये देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी भी ऐसे कह रही है कि आपकी विशेष जो हैं वो फुलफिल हो रही हैं, आपके पार्टनर के साथ जो आपकी विशेष हैं वो फुलफिल हो रही हैं। तो आपके पार्टनर के साथ जो प्यार है, जो लगाव है, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा महसूस किया जा रहा है। यहाँ तक कि आप लोग वर्ल्ड ट्रैवल भी इकट्ठा कर सकते हैं और उससे भी ज़्यादा अगर आप फॉरेन कंट्री में अगर कहीं सेटल होना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो आपके जो twin flame है, आपके SOULMATE है, आपको देश से दूर भी ले जा सकते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे से प्यार करके आपको सेटल भी कर सकते हैं। आप उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जान लीजिए। और जो भी अगर वो अगर कहीं कुछ आपको लगता है कि इग्नोरेंस हो रही है तो वो सिर्फ समय की वजह से हो रही है। तो टाइम है जो time is just not right, जिसकी वजह से डिले हो जाती है बात। अदरवाइज वो आपको चाहते हैं कि आप उन्हें हील कीजिए, आप उनके साथ रहिए, आप उनके बात में पार्टिसिपेट कीजिए हर चीज़ में, और अपने साथ आपको पाकर वो जो है बहुत ही ज़्यादा अपने आप को स्ट्रॉन्ग और स्ट्रेंथफुल महसूस कर रहे हैं। साथ ही साथ जो मैं ये ज़रूर कहूँगी कि लाइफ अगर आपको स्लो भी लग रही है तो मैं आपको बता दूँ कि जो आपके लाइफ पार्टनर हैं, जो आपके SOULMATE हैं, जो आपके twin flame हैं, जो आपकी लाइफ में या तो ऑलरेडी आ चुके हैं या ये बिल्कुल आने वाले हैं, तो वो मैं बता दूं कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे कार्ड्स आए हैं आपके और वो आपको बहुत ही ज़्यादा महत्ता दे रहे हैं, वो आपको बहुत ही ज़्यादा मैसेज देना चाहते हैं एक हिसाब से लव का। और ये फोर कार्ड जो हैं ये आपको मैसेज के पेपर्स हैं, ये जो मैसेजेस हैं, फोर मैसेजेस वो आपको मिल रहे हैं। तो अगर आप अभी उनसे दूर हैं तो आप ये समझ लीजिए कि वो ये आपको कहना चाहते हैं कि I miss you. और ये कोई ऐसी बात नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बात है क्योंकि वो एक्चुअली आपको दिल से कहना चाहते हैं कि I want to be near you, because कहीं ना कहीं उनका उनको ऐसे लगता है कि आपकी एनर्जी उनको बहुत हील करती है और उनको आपको देखकर ही बहुत चैन पड़ जाता है। I am in awe of you. और इस तरह की जो बात है वो उनको बहुत दिल पर लगती है। आपकी हर बात वो बहुत ध्यान से सुन रहे हैं और वो चाहते हैं कि अभी वो यही बताना चाहते हैं आपको कि वो फाइनेंशियली थोड़े और स्टेबल होना चाहते हैं कमिट करने से पहले। तो जो डिले है वो बस समय का डिले है, कहीं ना कहीं समय ही डिले कर रहा है क्योंकि वो आपको बिल्कुल क्लियरली कह रहे हैं I want to get financially stable before committing. तो जो बात है वो यही बात है कि वो कमिट करने से पहले कहीं ना कहीं और स्टेबल होना चाहते हैं, वो अपनी लाइफ में और ज़्यादा स्टेबल होना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो ये कहते हैं कि क्योंकि मेरी लाइफ अभी फाइनेंशियली इतनी स्टेबल नहीं है तो मैं इतना बड़ा स्टेप नहीं ले सकता या ले सकती। अदरवाइज वो आपको बहुत प्यार करते हैं और आपको कुछ समय देना चाहिए, कुछ पेशेंस रखनी चाहिए। अगर हम उनसे कुछ समय की बात करते हैं तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा और ये हमें बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स भी देगा। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ हमें बहुत ज़्यादा सूट करती है कि अगर हम उनको थोड़ा सा समय और दें, उनके थोड़े से समय को देने के बाद उनको जो है बहुत ही ज़्यादा उनकी भी हीलिंग होगी और आपकी भी हीलिंग होगी और वो सब कुछ आपको मिलेगा जो आप डिजर्व करते हैं, जो आपको चाहिए, जो उनसे प्यार करते हैं। आपका जो twin flame है एक्चुअली आपके साथ बहुत कनेक्टेड है, वो रनर फेस जो है वो उनका निकल चुका है, ना आपको उनको चेज करना है ना उन्होंने आपको चेज करना है। हाँ ज़रूर है कि हो सकता है कि किसी वजह से वो थोड़ी सी दूर हो या कम्युनिकेशन में कुछ इश्यूज हो, तो वो बिल्कुल समय की वजह से है, वो बिल्कुल भी नहीं चाहते आपसे दूर रहना। थोड़ा सा फाइनेंसेस को ठीक करना चाहते हैं, थोड़ा सा जो सिचुएशन है वो थोड़ी सी बेटर हो जाए तो वो आपके साथ बहुत अच्छे से कमिट कर पाए। इसके अलावा अगर कुछ डिले है तो वो सिर्फ टाइम का डिले है, हो सकता है कि सिचुएशन सर्कमस्टांशियल सिचुएशन हो जिनका थोड़ा सा डिले है, otherwise he is going to be very near you, he और शी। अब हम बात करते हैं pile नंबर टू जिन्होंने चूज किया है ये रोज क्वार्ट्ज, उनके लिए किस तरह के कार्ड्स आए हैं। आपकी twin flame के लिए बता दें कि ये आपकी हो सकता है कि कास्ट का कुछ डिफरेंस हो, कोई आपके लिए आपकी कास्ट से दूर का हो, जो आपको प्यार कर रहे हैं या जिन्हें आप बहुत ज्यादा लगाव कर रहे हैं, प्यार कर रहे हैं, जो आपके twin flame है, जो आपके soulmate है, वो हो सकता है कि आपकी कास्ट के ना हो, आपके धर्म के ना हो, कुछ ऐसा जो थोड़े से दूर के हो और आपको ऐसा लगे कि ये क्या रिलेशनशिप डेवलप हो सकता है। तो इसमें अगर आप मेच्योरिटी रखते हैं, अपने माइंड को स्टेबल करते हैं, तो ये रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप है क्योंकि वो आपको बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं। उनके लिए आप एक ड्रीम कम ट्रू हो और आप भी उन्हें कहीं ना कहीं अपनी ड्रीम्स में देखते हैं, तो उनके लिए जो विजुअलाइजेशन है वो आपसे ही शुरू होती है।
और आप अपने पास्ट को छोड़ दीजिए। अगर आप अपने पास्ट को याद रखेंगे तो फिर आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो ये आपके लिए मैसेज है कि आप अपने पास्ट को छोड़कर उस दुख को, उस पेन को बाहर निकाल कर जो आपके सामने है उसकी तरफ देखिए। जो लव, जो अट्रैक्शन, जो प्यार वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं, वैसा लव, वैसा प्यार, वैसा अट्रैक्शन आप भी फील कर सकते हैं। पास्ट को छोड़ दीजिए, अगर कोई गलती भी हुई है तो छोड़ दीजिए। अगर आपका कोई पास्ट रिलेशनशिप था तो उसे भी आपको बहुत ज़्यादा उसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। अपने अंदर के एंगर को दूर कीजिए, फॉरगिव कीजिए उसे भी जिसके साथ आपके साथ आपके कॉर्ड जुड़ गए थे। और आप ये सोच लीजिए कि आपकी जो ड्रीम्स हैं उसमें आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको ये समझने की ज़रूरत है कि आप उसके साथ नहीं मिल सकते जो आपके soulmate है, जो आपके twin flame है, क्योंकि आपको ऐसे लगता है कि धर्म जो है वो कहीं इशू लेकर आएगा, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए एंजल ओमेगा का आपके लिए इतना अच्छा मैसेज है कि विक्ट्री है। देखिए ये जो हॉर्स है ये ही विक्ट्री का सिंबल है, तो आपको विक्ट्री मिलेगी और कहीं ना कहीं आपको जो है आपकी जो भी दिल की इच्छाएं हैं वो पूरी होंगी और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पूरी होंगी। आप एक बहुत ही ज़्यादा एक लाइट वर्कर ही है, समझ लीजिए, कह लीजिए कि आप खुद ही बहुत ज़्यादा पायस है और ना ही आपने कभी किसी के साथ बुरा किया है, ना ही करने का आप सोचते हैं, ना ही आपके मन में कभी किसी के लिए ज़्यादा इल फीलिंग्स आई हैं। तो आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे कर्मों की थ्योरी पर चलते हैं कि whatever you do that will come back to you. तो आपको ये है कि मैं बुरा कर्म करूं ही ना ताकि मुझे बुरा मिले ना। तो इस तरह के अगर आपके विचार हैं तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा मैच है और वो भी आपको आपकी इस बात से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस है कि आप दूसरों की एनर्जीज को बिल्कुल भी ख़राब नहीं करना चाहते हैं और कहीं पे भी आप रिलैक्स रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा हम्बल हैं, बहुत ही ज़्यादा डाउन टू अर्थ हैं। आपकी एनर्जीज बहुत अर्दी एनर्जीज हैं, बहुत ही इमोशनल आप हैं, बहुत ही केयरिंग, बहुत ही लविंग हैं, आपकी सेंसिटिविटी बहुत ही ज़्यादा है और यही क्वालिटीज़ जो है उनमें भी आप मिरर की तरह देख सकते हैं कि वो कितने इमोशनल हैं, कितने सेंसिटिव हैं बच्चों के लिए, बच्चों की तरह मतलब उनके मन में जो है वो बहुत दया भाव आ जाता है। उनके लिए जो फैंटेसीज हैं वो कहीं ना कहीं आपसे जुड़ी हुई हैं, आपके प्यार से जुड़ी हुई हैं और वो आपके पोटेंशियल को देख पा रहे हैं कि इस रिलेशनशिप में कितना पोटेंशियल है, कितनी स्पिरिचुअलिटी है, कितना क्लियर बिहेवियर है, एक दूसरे के लिए कोई भी इल फीलिंग नहीं है। और ये एक बहुत बड़ी पावर है। देखिए ये बहुत ही सुपर पावर है जो आपको दोनों को यूनाइट करके आपको इस जन्म में भेजा है ताकि आप जो है ये अपनी पावर को, इकट्ठे की पावर को आप देख सके, आप एक ही घर में आप अपने एक हिसाब से न्यू लाइफ को बिगिन कर सके। और इसमें आपको सभी तरफ से एक हिसाब से यूनिवर्स ही आपको सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत ही अच्छी ढंग से वो आपको सपोर्ट मिल रही है, वो आपके सारे गाइडिंग एंजल्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं। आप अपनी लाइफ में बिल्कुल भी ओवरवेलम मत कीजिए। देखिए दोबारा ये हॉर्स आए हैं तो एक हिसाब से मैसेज है कि things are going to happen and happen very fast for you, पर आपको अपने पास्ट से बाहर निकलना है। आपको जो प्रॉब्लम है वो उनसे कम और आपसे अपने आप से ज़्यादा है। तो जो भी प्रॉब्लम अगर आप फील कर रहे हैं तो खुद से ज़्यादा फील कर रहे हैं। खुद की एक्सेप्टेंस आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपनी एक्सेप्टेंस नहीं कर पा रहे हैं, अगर अपने आप को आप महसूस करके अपने आप के बारे में नहीं सोच पा रहे हैं, अपने लिए भला नहीं सोच पा रहे हैं, अपने लिए बेटर नहीं सोच पा रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं हमारा कसूर है। तो आपको चाहिए ये कि आप सेल्फ एक्सेप्टेंस करें। जैसे आप हैं, जो आप हैं, वो आप बहुत ही अच्छे हैं। अगर आप इसमें कहीं ना कहीं एक्सेप्ट करते हैं अपने आप को तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आपके लिए चारों तरफ से ब्लेसिंग्स आएंगी। आप उनके प्यार को इग्नोर मत कीजिए, ये सिचुएशन को आप एक्सेप्ट कीजिए। कहीं ना कहीं आप उनके प्यार को इग्नोर कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपको ये लग रहा है कि ये बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन है और ये मैं नहीं कर पाऊंगी या कर पाऊंगा, जिसकी वजह से आपको बार बार ऐसे लगता है कि ये मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। ट्रस्ट कीजिए उन्हें, अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपको उनको ट्रस्ट करने की। ये एक हिसाब से डिविनिटी का मैसेज है आपके लिए कि आपको उनको ट्रस्ट करना है और आप अपने अपने भी इमोशंस को, अपने डिज़ायर्स को आइडेंटिफाई कीजिए और फिर अपने सेल्फ एक्सेप्ट कीजिए कि आप उन्हें कितना प्यार करते हैं। साथ ही साथ फेथ भी होना चाहिए उनकी बात पर। आपको मिरेकल्स हो रहे हैं आपके लिए और ये बहुत ही अच्छी बात है। आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हीलिंग एनर्जी जो है वो यूनिवर्स सेंड कर रहे हैं और आपकी मोडालिटी जो है वो बिल्कुल क्लियर है। तो इसका मतलब ये है कि एक हिसाब से वो आपके लिए हीलिंग एक इम्पैक्ट है जो आपको इस समय लाइफ में चाहिए, वो ही है जो twin flame है, वही है जो सोलमेट है। वो आपको बार बार कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो आपके सोलमेट है, वो आपके twin flame है, लेकिन आप उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं। कहीं ना कहीं आप अपने पास्ट में और किसी पास्ट के एक्सपीरियंस में अपने आप को बहुत ज़्यादा इंटरवीन कर चुके हैं, जिसकी वजह से आपको कॉर्ड्स नहीं कट रही है पास्ट के साथ, और पास्ट के साथ कॉर्ड नहीं कटेंगे तो आपको ये रिलीफ कभी नहीं मिलेगा, ये हीलिंग कभी नहीं मिलेगी, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम लग रही है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको हीलिंग मिले, आपको ये पास्ट के जो प्रॉब्लम्स है, इश्यूज है, इसमें से आपको चैन मिले, तो आपको अपने twin flame को के साथ साथ अपनी फीलिंग्स को भी कहीं ना कहीं एक्सेप्ट करना है जो आप नहीं कर पा रहे हैं। और हो सकता है कि इसका एक रीज़न कोई लेडी हो जिसकी वजह से आप नहीं कर पा रहे हैं। आपने जो एक्सपीरियंस किए हैं उनसे आप लर्न कीजिए, जो पास्ट में आपके रिलेशनशिप्स में कहीं एंड हो गया था और जो दिल टूट रहा है आपका, उसे कहीं ना कहीं हील करने के लिए आपके सोलमेट ही हैं जो आपको हील करेंगे। और अगर कहीं बाय चांस आपको ऐसे लगता है कि आपका twin flame या सोलमेट ने ही आपका दिल तोड़ा है और पूरी रीडिंग में अगर ये आ रहा है तो वो भी बहुत पॉजिटिव है, क्योंकि वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। वो आपको इतना ज़्यादा कि आप ये सोचिए कि आप मिरेकल आपको लगेगा इस समय, लेकिन फेथ कीजिए, वो जो है आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं, जिसकी वजह से आप जैसे हैं जो हैं उनको आप एक्सेप्टेड है। अभी वो अपना टाइम ज़रूर ले रहे हैं थोड़ा सा, लेकिन वो आपके पास आएंगे। आपको कुछ भी नहीं करना है, आप अपने ड्रीम्स को छोड़ दी, बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि आपकी ड्रीम्स ही आपको फुलफिल होंगी, आपकी एक एक विश जो है वो कंप्लीट होगी। आपकी एनर्जी इतनी अच्छी है कि आपको एक्सेप्ट कर कर आगे चलना है।
बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो आपको बहुत ज़्यादा प्यार करके, बहुत ज़्यादा मना कर वो थक चुके हैं, जिसकी वजह से वो शायद अब आपसे दूर जाने की सोच रहे हैं या सोच रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी जो सेंसेस हैं वो कहीं ना कहीं आंसर ज़रूर करेंगी और अब थोड़ा सा क्विकली उनको जो है वो आंसर मिलने वाले हैं, जिसकी वजह से उन्हें ऐसे लगेगा कि ये जो अ, <clears throat> जो कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, जो कनेक्शन आपका मिसिंग था, वो कनेक्शन जो है वो आप फिर से फील कर पाएंगे। आपस में वो कनेक्शन जो है वो ज़रूर फील करेंगे। देखिए उनका मैसेज है I love you का, तो इससे बढ़िया कोई मैसेज हो ही नहीं सकता। इसको, इस मैसेज को पढ़ के मैं एक्चुअली बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और देखिए किस तरह से मैंने आपको पहले ही रीडिंग में बताया I regret losing you, तो कहीं ना कहीं उनके अंदर भी कहीं ना कहीं लॉस की फीलिंग है। वो बहुत डरते हैं कि कहीं आप उन्हें छोड़ कर ना चले जाएं, या ऑलरेडी अगर आप कम्युनिकेशन गैप में हैं या किसी माइनर ब्रेकअप में है तो आप ये समझ लीजिए कि वो आपकी लाइफ में दोबारा से आ रहे हैं। And don't leave me and please wait for me. अब उनकी तरफ से देखिए कैसा मैसेज है कि प्लीज don't leave me, तो कहीं ना कहीं वो बहुत डर गए हैं आपके रिजेक्शन से, आपसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं और आपके बिल्कुल ही पास रहना चाहते हैं। And I still think about you. और देखिए वो कह रहे हैं कि चाहे आप मुझसे दूर जा रही हैं या जाना चाहती हैं या चली भी गई हैं, तो मैं आपको बता दूं कि मैं आपको बहुत ज़्यादा याद करता हूं या करती हूं। और ये जो रिलेशनशिप है ये बहुत थोड़ा नहीं है, ये इटर्नल रिलेशनशिप है, बहुत कम टाइम का नहीं है। और इस रिलेशनशिप का जो आंसर है वो आपको ज़रूर मिलेगा। सो, थोड़ा टाइम ज़रूर लग सकता है बट इसका आंसर आपको ज़रूर मिलेगा। यानी कि आपके ट्विन फ्लेम्स या आपके जो soulmate है वो आपके साथ यूनाइट की करेंगे। जो भी इश्यूज हैं, जो भी अगर रिलीजन के इश्यूज हैं, कास्ट के इश्यूज हैं, पैसे के इश्यूज हैं, कैरियर के इश्यूज हैं या जनरल सर्कमस्टांसेस के इश्यूज हैं, वो आप मिल बैठकर उसे ठीक कर पाएंगे। जो भी कंट्रोल के, इंटेंसिटी के जो इश्यूज हैं वो भी आप कर पाएंगे। और आप एक दूसरे को जब आइडेंटिफाई करेंगे, जब एक्सेप्ट करेंगे, तो ये एक बहुत ही डिवाइन मोमेंट होगा। और आप एक दूसरे को मन से इतना प्यार कर रहे हैं पर फिर ही साथ साथ उतना ही रिपेल भी कर देते हैं, क्योंकि आप एग्जैक्ट मिरर हैं एक दूसरे के। और जो भी आपकी इनसिक्योरिटीज है वही इनसिक्योरिटीज वो भी फील कर रहे हैं, जो उनकी इनसिक्योरिटीज है वही इनसिक्योरिटीज आप भी फील कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो ये मैचअप है ये एक हिसाब से बहुत आइडेंटिकल है। अगर आप उनके बहुत ज़्यादा पास जाने से डरते हैं, हालांकि आप चाहते हैं कि आप जाइए, पर साथ ही साथ उनके साथ बहुत ज़्यादा पास जाने से डरते हैं, तो वही चीज़ रिफ्लेक्ट होकर उनके रिलेशनशिप की उनकी तरफ से आ जाती है आपको मैसेज कि कहीं ना कहीं वो आपसे बहुत ज़्यादा मिलना नहीं चाहते, बात नहीं करना चाहते, कम्युनिकेट नहीं करना चाहते। यही चीज़ आपके अंदर का जो डर है वो उनको रिप्रेजेंट होता है, वो उन्हें पता चलता है, वो वो फील कर सकते हैं उस तरह की एनर्जी को, आपकी एनर्जी को फील कर सकते हैं। तो अगर आप फेथ की एनर्जी दिखाएंगे, अगर आप ट्रस्ट की एनर्जी दिखाएंगे, अगर आप कंप्लीट फेथ की एनर्जी दिखाएंगे, तो वैसी ही एनर्जी उनकी तरफ से भी रेजोनेट होकर आएगी। तो आपको उन पर ट्रस्ट करें, हील करें, एक दूसरे को फॉरगिव करें, जो भी बात हो चुकी है उसे भूल जाएं और आगे बढ़ें।
अब हम बात करेंगे थर्ड पाइल की, जिन्होंने ये ग्रीन पाइल चूज किया है, ग्रीन क्रिस्टल। तो इस पाइल की बात करते हैं। आप अपने twin flame या soulmate के बारे में क्या समझ सकते हैं? देखिए, आपको गिल्ट करने की ज़रूरत नहीं है। शायद आप उन्हें पहचान नहीं पाए, शायद वो भी आपको पहचान नहीं पाए, जिसकी वजह से आपको इनिशियली जो है कुछ टाइम के लिए आपको उनके साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रही और हो सकता है कि वो एनर्जी इतनी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही थी। होता है ना कई रिलेशनशिप में हम कहते हैं कि पहले बिल्कुल भी नहीं बन रही थी, एक दूसरे के बहुत ही ज़्यादा एंटी हो रहे थे, ऑपोजिट अट्रैक्ट, और वो बहुत ही ज़्यादा ऑपोजिट बिहेवियर हो रहा था एक दूसरे का। तो इसमें गिल्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सेलिब्रेशन का टाइम है। अगर आप अपने अंदर झांकेंगे, अगर आप अपने अंदर देखेंगे और अपने अंदर ट्यून इन करेंगे तो आप पाएंगे कि आप जो है उनसे ज़्यादा सोर्स के साथ दोनों के दोनों अटैच्ड हैं और वो आपका एक हिसाब से एनर्जी सेंटर है और ये क्रिएटिविटी जो है आपकी उनसे स्टार्ट होती है। आपने उन्हें कितने टाइम से इमेजिन किया है, आपने उन्हें कितने टाइम से अपनी लाइफ में विजुअलाइज किया है और ये जो सोर्स है ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है। अगर आप अपने अंदर झांक कर देखेंगे तो आप पाएंगे कि आपको उनसे जो है बहुत ज़्यादा प्यार है और बहुत कनेक्टिविटी है। और ये एक बहुत सेलिब्रेशन की बात है, क्योंकि आपको ये आइडेंटिफिकेशन हो रही है कि वो आपके और आप उनके हैं। और अब ये it's high time कि आपको लर्न करना पड़ेगा। अगर आप यूनिवर्स के स्टूडेंट हैं तो आपको लर्न करना पड़ेगा कि जो भी एक्शंस आप लेते हैं थोड़े से पेशेंस के साथ लीजिए। आप अपना एक्सरसाइज की रिजीम को बढ़ाइए, मेडिटेशंस को बढ़ाइए, क्योंकि जो आपके soulmate हैं, जो आपके twin flame है, उन्हें एक्सरसाइज करना, मेडिटेशंस करना, योगा करना और ये जो पैटर्न है ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं। और यही चीज़ वो आपसे भी शायद एक्सपेक्ट करें कि आप अपनी रूटीन जो है डिसिप्लिन से रहें और रूटीन जो है वो बहुत अच्छी बनाएं। एक न्यू फ्लेम आ रही है, एक न्यू लव है जो आपकी लाइफ में आ रहा है। तो ये जो न्यू लव है वो एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप को बिल्कुल ही पैशनेट जो है, जो न्यू कमर है वो बिल्कुल अगर आपका एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप है उससे आपको इतना ज़्यादा डिफरेंस समझ में आएगा, क्योंकि आपको समझ में आएगा कि बहुत ज़्यादा लव आप रिसीव कर रहे हैं। शायद उसी बात का गिल्ट आपको पहले हो रहा था। जो आपने रोमांस फ्यूचर में अपने लिए सोचा है, ये soulmate आपको उसी तरह का रोमांस दे रहे हैं। इस रिलेशनशिप में कोई पेन नहीं, कोई दुख नहीं, कोई तकलीफ नहीं, और कितना ज़्यादा वो आपको प्यार कर रहे हैं। उनकी लाइफ का पर्पस ही जैसे आपकी ग्रोथ है, आपके साथ पास आना है, और वो बड़े बैलेंस है रिलेशनशिप में। ये soulmate रिलेशनशिप है, ये एक दूसरे के साथ बहुत ही ज़्यादा हार्मनी के साथ आप रहना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन को आप फील करते हैं। जो कम्युनिकेशन लाइन्स है वो आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग है, एक दूसरे के साथ आप बहुत ज़्यादा प्यार से समय व्यतीत कर रहे हैं और साथ में आप हंसते भी हैं बहुत ही ज़्यादा। आपने भी एक बहुत ही ज़्यादा इस तरह का relationship, aggressive relationship, loser kind of relationship देखा है, जिसकी वजह से आप अब उन्हें आइडेंटिफाई कर पाएंगे जो आपको अच्छा लग रहा है, जो आपके साथ अब अब मैच कर रहे हैं, जो पहले आपके साथ ऑलरेडी जैसे आप जिस रिलेशनशिप को छोड़ रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक ऐसा रिलेशनशिप था जो बहुत ही ज़्यादा कहीं ना कहीं आपको वल्गर या एक वॉलेटाइल रिलेशनशिप था, जिसकी वजह से आपको एक हिसाब से नेगेटिव रिलेशनशिप में से आप निकल रहे हैं। Thanks to the new love in your life, thanks to the twin flame and the soulmate. और आपको मैं बता दूं कि सडन अब्रप्ट चेंज आपके साथ होगा। ये लाइफ में आपको इतनी हीलिंग पावर मिल रही है और आपको ना केवल आप अपने आप पर कॉन्फिडेंस रख रहे हैं, बल्कि ये आपको सिखा भी रहे हैं आपके सोलमेट कि आप किस तरह से पैसा कमा सकते हैं। आ, <clears throat> ये इंप्रेशन है जो आप दे रहे हैं और ये इंप्रेशन जो है, इतना कॉन्फिडेंट इंप्रेशन जो है, वो इंप्रेशन जो है आपके लव की वजह से ही आप लोगों को दे पा रहे हैं। आपका ट्रुथ और इंटीग्रिटी बहुत स्ट्रांग है, यानी कि आप बहुत पावरफुल हैं। आपके लिए रोमांस के कार्ड हैं, यानी कि आप अपने लव को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। ये सोलमेट रिलेशनशिप है, हाँ ये सोलमेट ही रिलेशनशिप है, हाँ जी। और ये रोमांस जो है आपकी लाइफ में पूरी तरह से आ गया है। आप उनमें और वो आप में पूरी तरह से मर्ज करना चाहते हैं। पास्ट की सारी बातों को आप भूल जाइए, फॉरगिव कीजिए। जो पास्ट के रिलेशनशिप है उसे भूल कर अपनी लाइफ का न्यू म्यूजिक जो है वो आप चला सकते हैं। आपके लिए एक हीलिंग एनर्जी जो है वो आ रही है। I am very happy. और ये जो है आप कोई अपने किसी प्रोफेशन में भी बहुत आगे बढ़ेंगे। थैंक्स टू his help जो है आप अपने प्रोफेशन में बहुत आगे बढ़ सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा अपने प्रोफेशन में आगे बढ़ना। और देखिए इस तरह का रिलेशनशिप है जिसमें आप एक दूसरे को ना केवल लाइक कर रहे हैं, बस एक दूसरे को कोई भी बात करने से आप बिल्कुल भी नहीं डरते हैं। एक दूसरे को आप लव की बात करते हैं, एक दूसरे से आप कुछ भी डिस्कस कर सकते हैं। आप आधी रात को उठकर भी कोई भी बात जो है वो डिस्कस कर सकते हैं। आपको किसी भी चीज़ में उनके साथ बहुत डर नहीं लगता, कोई फियर नहीं है, कोई फोबिया नहीं है। आपकी बॉडी की नीड्स को भी वो पूरा करते हैं और ऑनर करते हैं। आप उनके साथ जिस तरह के आर्गुमेंट्स करते हैं, हो सकता है आप सही हो, पर मेंटेन कीजिए बैलेंस, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा कि जो आपको बुरा लगे। जस्ट आपकी थोड़ी सी कंफ्यूजन है, आप इस कंफ्यूजन से बाहर निकलिए। आपको सही गाइडेंस मिलेगी मदर या मदरली लेडी की, जिसकी वजह से जो भी आपकी टेंशन रही है लाइफ में पहले, जो भी आपने पहले भुगता है और जो भी आपके साथ पहले हुआ है, जो भी आपके साथ बुरा हुआ है, ये टाइम है जब वो सब कवर हो जाएगा और आपकी लाइफ में पेशेंस, थोड़ा सा और पेशेंस रखेंगे तो ये आपकी लाइफ में जो न्यू एंट्री हुई है वो आपके लव के लिए ही हुई है, आपको सूद करने के लिए हुई है। और आपने लर्न करना है कि कैसे आपने पास्ट को छोड़कर आगे बढ़ना है अपनी लाइफ में, और आगे ना केवल बढ़ना है पर ये भी प्रूव करना है सबको कि आप में बहुत कैलिबर है और उस कैलिबर के अकॉर्डिंग आप अपने आप को आगे लेकर जाएंगे। ये जो रिलेशनशिप है ये आपको बहुत कॉन्फिडेंस दे रहे हैं।
ये आपके सोलमेट और आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए ही ये आपके पास आए हैं। वो ये चाहते हैं, बहुत डरते हैं शायद वो आपसे कि I want to go on a date with you. वो ये चाहते हैं कि मैं आपके साथ एक डेट पर जाऊं, पर वो आपसे कह नहीं पा रहे हैं। I have a fear of rejection. देखिए वो खुद ही बहुत ज़्यादा डर रहे हैं। तो आप आइडेंटिफाई कीजिए उनके प्यार को, उनकी फीलिंग्स को, uh, और वो आपको सोशल मीडिया पर भी ज़रूर ट्रैक कर रहे हैं। तो देखिए कितना ज़्यादा आपके ऊपर वो टाइम लगा रहे हैं। And he likes your, he और she likes your smile also. तो कहीं ना कहीं ये एक एक्स्ट्रा अपने आप से ही आए हैं ये मैसेज। तो uh, जैसे वो ये कमिट ही करना चाहते हैं कि I fall in love with you, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा मैसेजेस लग रहे हैं। तो एक्चुअली वो चाहते हैं कि कहीं ना कहीं आप उन्हें मानिए, आप उन्हें प्यार कीजिए, आप उनके प्यार को आइडेंटिफाई कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए, उन्हें उनके प्यार को एक्सेप्ट कीजिए, पास्ट को छोड़ दीजिए, जो भी वॉलेटाइल एग्रेसिव रिलेशनशिप है उसे छोड़ दीजिए। और जो सुनहरा आपके लिए आ, सामने से सन आ, निकल कर आ रहा है, स्टार निकल कर आ रहे हैं, आप उन्हें भी ज़रूर अपने लिए एक्सेप्ट कीजिए। तो ये बहुत ही अच्छा मैसेज है कि ये जो आपके ट्विन फ्लेम्स है, ये जो आपके सोलमेट है, ये आपको बहुत प्यार करेंगे, ये आपके साथ बहुत ज़्यादा आपको बहुत अच्छे लर्निंग लेसन्स भी देंगे और आपको हील भी करेंगे। तो ये तो था, अगर आपने आइडेंटिफाई करना है कि आपके सोलमेट हैं या twin flame है या आपके पार्टनर है, तो ये आपके लिए था सिंगल्स के लिए, डाइवोर्स के लिए, या कोई भी जो इस सिचुएशन में है जो ये आइडेंटिफाई करना चाहते हैं कि this person is my soulmate और my twin flame और नॉट, एंड वो क्या आप में लाइक कर रहे हैं, क्या इस रिलेशनशिप से डिमांड कर रहे हैं और क्या उनकी एक्सपेक्टेशंस है, ये सभी मैंने आपको बताया। Thank you so much friends for always connecting. Please मेरे वीडियोस को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे ही है। Thank you so much friends.